हेलो फेमिली कैसे हो स्वागत है पोकिच्रियों के एक नए वीडियो में तो गाइज थोड़ा सा तबियत डाउन है सरदी लग चुका है that's why मैं facecam वीडियो नहीं कर पा रहा हूँ but गाइज आज मैं आपको एक ऐसा news दूँगा भाई आपका तबियत सही हो जाएगा मेरा तो almost 50% सही हो चुका है guys मैं आपको बताता हूँ देखो आप लोग को पता ही होगा ये मन्त में हमें धेट सारा legendries मिल रहा है but guys एक तो आपको primal ground on मिलेगा लेकिन अगर मैं आपको कहूँ आपको shadow ground on भी मिलने वाला है प्राइमल कायोगरे मिलेगा but shadow ground on आप कैसे गेट कर सकते हो तो guys first of all एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ इससे पहले जो team rocket takeover event हुआ था वहाँ पर हमें मिला था shadow कायोगरे and guys मैंने उसके बाद एक video upload किया था अगर आप old subscriber हो तो आपको पता होगा वहाँ पर मैंने बताया था कि ये shadow कायोगरे के बाद कौन सा वो legendary Pokemon है जो हमें जियोवानी के पास से मिल सकता है and जो मेरा prediction था वो था shadow ground on और मैं guys जूट नहीं बोलता हूँ वो ही shadow ground on फिट से हमें ये मत में shadow team rocket takeover event में मिलने वाला है तो guys यहाँ पर जो event आएगा taken treasures ये event में आपको shadow mutu तो मिलेगा जिसका date मैंने बहुत बार बताया है 30 and 31st March ठीके लेकिन यहाँ पर एक team rocket takeover event भी आपको मिलेगा जो start होने वाला है 27 March से and वो 31st March तक रहने वाला है ठीके यही time duration के बीच में एक आपको special research मिलेगा मतलब कि 31st March के बाद भी वो special research रहेगा उसमें कोई भी दिक्कत नहीं है बट वो 27 March से start होने वाला है वो special research complete करने के बाद basically वहाँ पर आपको एक black color का radar मिलेगा जिसका नाम है shadow rocket radar तो वो shadow rocket radar से आपको जियोवानी को defeat करना है और वहाँ पर आपको मिलने वाला है shadow groundon मतलब ये मन्त में अगर आप देखोगे primal kyogre, primal groundon, mew2 मतलब shadow mew2, shadow groundon उसके बाद इतना सारा 5 star में legendary pokemon and mega pokemon मिल रहे तो guys आप लोग सोच सकते हो इसके बाद क्या होने वाला है pokemon go में ये ही मन्त में इतना सारा legendary हमें मिल गया तो go face में क्या होगा तो guys यही था आज का video और इसके उपर एक और एक dedicated tips and tricks का video आएगा कि बहुत आसानी से आप shadow groundon को कैसे defeat कर सकते हो मतलब कि जियोवानी को ढूंट के कैसे defeat कर सकते हो तो वो video बहुत important होने वाला है वो देखने के लिए guys एक काम कर देना अगर आप channel में नए हो भाई please यार बहुत मेहनत करता हूँ channel को subscribe जरूर कर देना अगर आपने नहीं किया है and video में like कर देना shadow groundon के लिए आज का like aim होने वाला है 800 likes अगर आप complete कर दोगे ऐसा video ले क्या होंगा भाई आप आसानी से जियोबानी को ढूंड लोगे and shadow groundon आपके पास आ जाएगा so guys please like जरूर कर देना मिलते है guys next video में